नमस्कार, आप देख रहे हैं Dtv Bharat, मैं हूं आपके साथ ईशा श्रीवास्तव। नेता विरोधी दल विजय सिन्हा ने केंद्रीय सरकार के बजट पर अपना बयान दिया है। आपको बता दें कि विजय सिन्हा ने इस बजट को मध्यम वर्गीय परिवार और किसानों को फायदा पहुंचाने वाला बजट बताया है और कहा कि केंद्र सरकार की यह बजट देश के विकास में काफी सहयोग करेगा। साथ ही तेजस्वी प्रसाद यादव पर हमला बोलते हुए विजय सिन्हा ने कहा कि बिहारियों को फायदा होगा या नहीं, इससे तेजस्वी प्रसाद यादव को कोई मतलब नहीं है। आगे उन्होंने अपनी बातों में क्या कुछ कहा है, आइए सुनते हैं।
लघु सीमांत किसानों के प्रति और मजदूरों के प्रति, गरीब लोगों के प्रति, युवा महिलाओं के प्रति समर्पित है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी किसानों की आर्थिक स्थिति मजबूत करने के लिए, मध्यम वर्गीय परिवार को राहत देने के लिए और जो दो तिहाई युवा है उसके बेहतर भविष्य बनाने के लिए इन्होंने जो पहल किया है वो सराहनीय है और इस पहल से हमारा आने वाला दिन आर्थिक रूप से मजबूत होगा और हर तबके के लोग को आगे बढ़ने का अवसर मिलेगा। जिसकी ज़रूरत थी, जो उम्मीद थी, उस उम्मीद के अनुसार यह बजट ला, लाया गया है। बहुत ही सराहनीय सकारात्मक बजट है।
पर तेजस्वी यादव तो कह रहे हैं कि बजट से बिहारियों को कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है।
बिहारियों को फायदा होगा कि नहीं होगा ये तेजस्वी यादव जी को कोई मतलब नहीं है। पांच विभाग वो रख करके देख रहे हैं कि उस विभाग में माल कितना आएगा और उसमें हमारा कमीशन कितना बनेगा। बिहार में भ्रष्टाचार और लूट की प्रवृत्ति जो बनी है, उस प्रवृत्ति पर यहाँ की सरकार बजट को देखती है। लेकिन देश के प्रधानमंत्री जी ने हर बजट के अंदर जो डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का व्यवस्था लाभुक को दिया है, उससे कुछ लोग परेशान जरूर हो रहे हैं। सरकार की कोई भी एग्जामिनेशन का पेपर लीक नहीं हो, ये अपने आप में आश्चर्य होगा। हर बीपीएससी का हो, बीएसएससी का हो, दारोगा का हो, सिपाही का हो, जनरल एग्जामिनेशन का भी परीक्षा अब लीक होने लगा है, क्योंकि वहाँ पर जो शिक्षा विभाग के मंत्री हैं पूरी तरह से फेल्योर हैं, इनसे संभल नहीं रहा है।
अपने शिक्षा विभाग से लोगों को ध्यान भटकाने के लिए ये सांप्रदायिक तनाव पैदा करेंगे, उटपटांग बयान देंगे, रामचरितमानस जैसे विषय पर बयान दे के चर्चा में अपना एजेंडा तय करेंगे। ऐसे शिक्षा मंत्री को लेके बिहार के मुख्यमंत्री समाधान यात्रा पर घूम रहे हैं। आज समाधान यात्रा पर गए हैं। एग्जामिनेशन का क्वेश्चन का पेपर लीक हो रहा है और वो समाधान कर रहे हैं। विद्यालय जाकर देख रहे हैं, जब हाईकोर्ट ने संज्ञान लिया और इनको डिमोरलाइज करने का प्रयास किया, आईना दिखाया कि आपके विद्यालय में बत्तीस साल तैंतीस साल श्रीमान लालू प्रसाद यादव और नीतीश कुमार जी के जिम्मे शिक्षा विभाग रहा और आप बच्चों के एक शौचालय की व्यवस्था नहीं बना सकी, ढंग से बैठने का जगह नहीं दे सके। जो प्राइमरी स्टेज पर इंफ्रास्ट्रक्चर है आप वो व्यवस्था नहीं कर सके। हमारे प्राइमरी स्कूल, मिडिल स्कूल और हाई स्कूल के अंदर क्या आप कर सकते हैं? आप चरवाहा विद्यालय खोल करके लोगों को पहले ही दिन संकेत दे दिए थे कि बिहार में सिर्फ चरवाहा विद्यालय की ज़रूरत है। भारतीय जनता पार्टी एनडीए गठबंधन के अंदर मेडिकल कॉलेज और इंजीनियरिंग कॉलेज तक पहुंचा दिया, लेकिन आज उसमें शिक्षक की व्यवस्था नहीं कर सकी। इनकी मंशा बिहार की शिक्षा व्यवस्था को नष्ट करना है, ताकि यहाँ के लोग अनपढ़ रहे, यहाँ के प्रतिभा को ये दबाना चाहते हैं, जिसका कई झांकी दिखाई भी पड़ चुका है। और आज जा रहे हैं विद्यालय के अंदर मुख्यमंत्री जी का समाधान यात्रा में निरीक्षण करने जा रहे हैं। मुख्यमंत्री जी, जो आपके साथ संसदीय कार्य मंत्री, शिक्षा मंत्री थे, उनके पहले वर्मा जी शिक्षा मंत्री थे, कितनी गंभीरता से सदन में ये लोग चर्चा करते थे, पूरा बिहार देखता था कि शिक्षा व्यवस्था, शिक्षा विभाग पर जब भी बहस की बात आती थी तो शिक्षा विभाग पर कम बात करना, इधर उधर भटकाना, लटकाना, घुमाना, यही खेल होता था। हम लोग आसन से कहते थे कि शिक्षा विभाग की गंभीरता को लीजिए, समझिए, इस पर चर्चा कराइए, लेकिन इन लोगों ने कभी गंभीरता से नहीं लिया और आज भी वही स्थिति है। ये परीक्षा लीक होना विभाग की और सरकार की फेल्योरिटी है।
और शिक्षा मंत्री को जिम्मेवारी लेना चाहिए। इस शिक्षा मंत्री से शिक्षा विभाग कभी नहीं सुधर सकता है। ऐसे भी जब से राजद के लोगों के साथ बिहार में सरकार बनी है, शिक्षा, सुरक्षा, स्वास्थ्य, सिंचाई और सड़क की बदहाल स्थिति बन रही है। और एक एक विभाग पर स्पष्ट समीक्षा करें और बताएँ कि जो पैमाना था उससे नीचे गिर क्यों रहा है, क्यों पूरी व्यवस्था चरमरा रही है, क्यों बच्चे की आवाज़ को आप बंद करने की व्यवस्था बना रहे हैं, न्यायिक जांच क्यों नहीं कराते हैं, बीपीएससी का, बीएसएससी का पेपर लीक हुआ, क्यों उस पर आपने एक्शन नहीं लिया। माननीय मुख्यमंत्री जी, कुर्सी के लिए कितना समझौता करेंगे, कितना नीचे गिरेंगे? बिहार की जनता देख रही है, जनादेश आपके पक्ष में नहीं गया है, जनादेश एनडीए का है, लेकिन आप चोर दरवाजा से जिन लोगों को लाया है, इस जनादेश का अपमान कर रहे हैं। और आप लोगों को कितना भी बरगला लें, भारतीय जनता पार्टी निर्णय ले चुकी है कि आप जैसे लोगों को अब बिहार में रहने का कोई औचित्य नहीं है। और जब तक आपको सत्ता से बेदखल हम लोग नहीं करेंगे, बिहार की जनता के साथ मिलकर, तब तक चैन से नहीं बैठेंगे। देखिए, गोपालगंज और सीतामढ़ी हम लगातार दो दिन से उधर थे। गोपालगंज में जो अंकित का हत्या हुआ है, बर्बरतापूर्ण ढंग से एक दहशत का वातावरण बनाने का नया खेल शुरू हुआ है। वो लड़का सेना में भर्ती होने के लिए कंपटीशन की तैयारी कर रहा है, सब्जी लाने जाता है और उसको मस्जिद के निकट कुछ लड़के मिल करके, महिलाएं भी थी, पंद्रह लोग बताया कि पंद्रह लोग मिल करके पीट पीट करके चाकू से गोद के हत्या कर दिया। और वहाँ का प्रशासन इसको दबाने के लिए प्रिंट मीडिया में एक लाइन न्यूज़ नहीं जाए बरगलाने के लिए ये खेल खेला गया। ये तो इलेक्ट्रॉनिक्स मीडिया है जिसके माध्यम से पब्लिक को जानकारी भी मिली है। और जब हम लोग वहाँ गए तो उल्टे जो हत्यारा है उसके घर की सुरक्षा हो रही है, लेकिन जिसकी हत्या हुई है उसको धमकाया जा रहा है, प्रशासन के द्वारा डराया जा रहा है। और उसी पीरियड में एक बच्ची भी आई, कहा कि हमको चार पाँच दिन पहले उठा करके लेके चला गया मुस्लिम समाज के लड़के, और उन लोगों ने ज़बरदस्ती हमारे साथ अवैध संबंध बनाया और हमको धर्म परिवर्तन के लिए कह रहा था। जब हमने वहाँ के एसपी को बुलाए, वहाँ का एसपी मिलने के लिए आया नहीं। इस तरह की घटना और कई घटना खुल करके सीमावर्ती जिले के अंदर हिंदुओं के मन के अंदर एक भय पैदा किया जा रहा है, दहशत पैदा किया जा रहा है। और जब हिंदू लोग अपनी सुरक्षा के लिए, अपनी माँ बहनों की प्रतिष्ठा बचाने के लिए शिकायत करते हैं तो प्रशासन के लोगों से उल्टा केस जब ये लोग करते हैं तो उल्टा अपराधी के परिवार से केस करवाया जाता है और दोनों की समझौता करा के खाना पूर्ति की जाती है। वो लड़की भी जो शिकायत की है उसके ऊपर भी उसके परिवार पर केस करवा दिया गया। कौन हैदर है और इस सब का नाम दिया, आवेदन भी हमारे पास दिया है। और इस तरह से उस क्षेत्र के अंदर दहशत है। और लोग वहाँ बता रहे थे कि उच्चस्थ पदाधिकारी जो सरकार में बैठे हैं, थाना तक को भी फोन कर देते हैं। अल्पसंख्यक समाज को बचाने के लिए इसकी उच्च स्तरीय जांच होनी चाहिए। बिहार को दहशत और आतंकवादियों का गढ़ बनाने का खेल बंद कर दे। बिहार के अंदर अब हिंदुओं पर अत्याचार करने का तुष्टिकरण की राजनीति में ये खेल नहीं चलने देंगे। अब जहां भी इस तरह का है, बुधवार को हम लोग बैठते हैं और शुक्रवार को किसी भी हिंदू पर अगर जो कोई अत्याचार करता है, भय का वातावरण बनाता है या प्रशासन उसको प्रताड़ित करने का काम करता है, भारतीय जनता पार्टी खुल करके उसकी आवाज़ बनेगी और उसको न्याय के लिए सड़क से सदन तक लड़ेगी।
हिंदू सुरक्षित नहीं है क्या लगता है बिहार में?
निश्चित तौर पर आज सीमावर्ती जिले के अंदर हिंदू भयभीत हैं और सुरक्षित महसूस कर रहे हैं और ये खेल सत्ता के संरक्षण में प्रशासन के द्वारा कहीं न कहीं उसको सुरक्षा व्यवस्था नहीं दी जा रही है और प्रताड़ित किया जा रहा है।
तो सुना आपने कैसे विजय सिन्हा ने बिहार की शिक्षा पर सवाल उठाते हुए कहा कि शिक्षा मंत्री बिहार की शिक्षा में सुधार करने के बजाय रामचरितमानस पर दंगे फसाद करा रहे हैं। आगे ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ Dtv Bharat पर। नमस्कार।